हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। एंड April month की GSTR 2B के अंदर बहुत सारे इश्यूज आ रहे थे। मैंने दो वीडियो ऑलरेडी अपने यूट्यूब चैनल पर डाली हुई थी, जहां पर मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से आपको काम करना है, आपको थोड़ा सा वेट करना है, ड्यू डेट आपकी Extend हो सकती है। उसके बाद जो है एक ट्वीट मैंने डाला था 16 को ही इस Advisory के साथ में। हमारे FinTaxpro ट्विटर चैनल पर ट्विटर हैंडल को आप फॉलो कर सकते हैं, नीचे आपको लिंक मिल जाएगा। सो, यहाँ पर मैंने क्लियरली बोला था कि why not finance minister extend the due date of GSTR 3B for April, April month. So उसी से रिलेटेड जो है आज एक लेटेस्ट अपडेट आई है, कंसिडरिंग the CBIC की तरफ से ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से आई है। सो इसको आप जो है जेन्युइन ट्वीट कर सकते हैं, कोई फेक चीज नहीं है। Considering the difficulties faced by the tax payer in the return filing their GSTR 3B for the month of April 2022, a proposal to extend the due date of filing GSTR 3B for April 2022 is under active consideration. Inconvenience caused to taxpayer is deeply regretted. और ये देखिए सेकंड आया है, technical glitch has been reported by the in generation of April 2B and auto population of 3B on Infosys has been directed by the government to early resolution. Technical team is working to provide GSTR 2B and correct auto populated 3B at the earliest. अब इस दो ट्वीट से क्या आपका आउटकम निकल के आता है कि पहली चीज तो ये है जो मैंने आपको पहले ही दिन ये रिकमेंड कर दिया था कि आप वेट कर लीजिए, 2A के बेसिस पर सेल्फ असेसमेंट बेसिस पर करने के लिए जाओगे इतनी ज़्यादा टेक्निकल दिक्कत आ जाएंगी, बहुत ज़्यादा दिक्कत आ सकती है आपको, आपका डेटा मिसमैच हो सकता है, आप डबल आईटीसी क्लेम कर सकते हो। मैंने ऑलरेडी अपनी लास्ट वीडियो में आपको बता दिया था कि मत फॉलो करना 2A को। नेवरदलेस मैंने उससे रिलेटेड भी एक डिटेल वीडियो बना दी है जो कि आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर आज इवनिंग तक मिल जाएगी, जहां पे मैंने बताया है 2A के बेसिस पर करेक्ट आईटीसी, 2A से क्लेम करोगे लेकिन करेक्ट आईटीसी आपका होगा जो 2B में रिफ्लेक्ट होगा। अगर आप करना चाहते हो तो आप वो भी फॉलो कर सकते हो, बट मैंने जो आपको पर्सनल एडवाइस किया था कि आप वेट कीजिए 2B के जनरेशन का, 2B generate हो जाए उसके बाद में ही आप फाइल कीजिएगा। तो ट्वीट आ गया है, GSTR 3B की डेट आपकी मोस्ट प्रोबेबली 99% चांसेस हैं, CBIC ने कंफर्म कर दिया है, आपकी 3B की due date Extend हो जाएंगी। सो अभी भी मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस और फर्स्ट रिकमेंडेशन, रिकमेंडेशन यही रहेगा, 2B को एक बार जनरेट होने दीजिए करेक्टली, उसके बाद आप अपनी GSTR 3B को फाइल कीजिए। बट हो सकता है आपके पास नंबर ऑफ क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा हो, आप वेट नहीं कर सकते क्योंकि ड्यू डेट बहुत ज़्यादा दिन की नहीं बढ़ेगी, मोस्ट प्रोबेबली आप ले सकते हो 3 से 4 दिन की एक्सटेंशन आपको मिलेगा। नाउ आप अगर फाइल करना चाहते हो 2A के बेसिस पर, सेल्फ असेसमेंट बेसिस पर, तो उसके लिए मैंने एक डिटेल वीडियो बना दी है, ऊपर आई बटन में उसका लिंक दे दूंगा। आज इवनिंग तक हमारे FinTaxpro यूट्यूब चैनल पर आपको उससे रिलेटेड वीडियो भी मिल जाएगी। 2A से करेक्ट आईटीसी, वो भी आपका वही आईटीसी होगा जो जी आप खुद भी निकाल सकते हो कि 2A से कितना आईटीसी आपके 2B में जाएगा। वही चीज़ मैंने आपको समझाई है उस वाली वीडियो में। तो अगर आप अपनी 3B file करना चाहते हो, वो थोड़ा सा जल्दी है या आपके क्लाइंट्स, नंबर ऑफ क्लाइंट्स ज़्यादा है, आप वेट नहीं कर सकते ज़्यादा, तो आप उस मेथड को फॉलो करके करेक्ट आईटीसी क्लेम कर सकते हो GSTR 2A से भी। और साथ ही में इस पॉइंट को भी कंसिडरेशन में रखना कि आपकी 3B की डेट जो है वो मोस्ट प्रोबेबली Extend होने वाली है। और इसी तरह की अपडेट्स के लिए आप फॉलो जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल FinTaxpro को। और नीचे मैंने दिया है टेलीग्राम का लिंक। सबसे पहले आपको GST, income tax, TDS, MCROC की अपडेट कहाँ मिलती है, FinTaxpro के Telegram Channel पर नीचे लिंक दिया हुआ है, वो भी ज्वाइन कर लीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी update GST, ITR, TDS, MCROC की आएगी सबसे पहले आपको कहाँ मिलेगी, only on FinTaxpro. Thank you so much for watching today session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.